हलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक टू दी चैनल तो फ्रेंट्स आज मैं आपके लिए लिकर आए हूँ ख्लास टैंस एक और इंपॉर्टेंट चाप्टर जिसका नाम है टू स्टोरीज अबाउट फ्लाइंट पहला पार्ट कोवर करेंगे जिसका नाम है इस फर्स्ट फ्लाइट जिसके राइटर का नाम है लिया मो फ्लाहर्टी तो फ्रेंट्स चलिए बिना देर की इस चाप्टर के एक्स्प्रिनेशन शुरू करते हैं तो ये जो स्टोरी है वो एक यंग सीगल के बारे में है जो कि लाइफ के उस स्टेज पर है जहां पर उसे उरना सीखना है उसके ज बहन है जिनको डर नहीं लगता उन्होंने जल्द ही उरना सीख लिया है लेकिन वो उर नहीं पा रहा क्योंकि उसे बहुत जादा ही डर लग रहा है जब वो तीनों मिलकर फर्स टाइम उरने के लिए गय थे समुंद्र के किनारे उसके जो चोटे भाई बहन है वो उरने में कामियाब हो गया लेकिन वो उर नहीं पाया क्योंकि उसे अपने पंकों पर विश्वास नहीं था उसे डर लग रहा था बड़े से समुंद्र को देख कर और उसने ये सुईकार कर लिया ये मान लिया उसने खुद को कंविंस कर लिया कि वो कभी भी उर नहीं पाएगा जिस इसकी वजह से उसे अंदर ही अंदर बहुत जादा ही अशेम फील हो रहा था और उसका दिल जो है वो तूट गया था जिसकी वजह से वो क्या करता है कि वो लेज के अंदर जाकर सो जाता है जहां पर वो यूज्वाली सोया करता था अब लेज क्या होता है लेज जो है वो एक narrow सा horizontal projecting होता है basically from a wall या फिर एक cliff यानि कि एक mountain के cliff से छोटा सा portion जो है वो बाहर की तरफ horizontally निकला हुआ होता है तो वो वही पर जाकर सो जाता है जहां पर वो usually सोया करता था उसके जो दो भाई और छोटी बहन थी उन्होंने उरना पहली बार में ही सीख लिया जबकि उनके wings जो थे उनके जो punk थे वो उस सीगल से छोटे थे फिर भी उन्होंने उरना सीख लिया manage कर लिया लेकिन वो बार बार कोशिश कर रहा था लेकिन वो अपने अंदर वो courage नहीं जुटा पा रहा था वो हिम्मत उसके अंदर नहीं आ रही थी तो उसके जो parents थे उसे बार बार डाट रहे थे कि तुम फिर से कोशिश करो लेकिन वो बहुत जादा ही डरा हुआ था और वो इतना जादा डरा हुआ था कि वो hill भी नहीं पा रहा था वो move भी नहीं कर पा रहा था अब पूरे एक दिन बीच चुके थे और वो एकदम अखेला था क्योंकि उसके जो parents थे वो उसके चोटे भाई बहन के साथ बीजी थे वो उन्हें अच्छे से उरना सिखा रहे थे और अपने fish को कैसे पकड़ा जाए अपने food को कैसे पकड़ा जाए वो उन्हें सिखा रहे थे in fact वो अपने older brother को देखता है कि उसने अपना पहला जो fish है herring उसे पकड़ लिया है और वो उसे proudly खा रहा था एक rock पर खड़ी होकर और उसके जो parents थे वो celebrate कर रहे थे उसके साथ तो उस सुबा उसके जो parents है वो उसके पास आते हैं और उसे taunt मायते हैं कि तुम इतने डरपोक क्यों हो अब जो sun है वो अच्छे से rise हो गया था यानि कि जो सूरज है वो निकल गया था और जो young seagal है उसे धीरे धीरे गड़मी लग रही थी पहले से जादा यानि कि बहुत जादा उसे पहले के मुकाबले बहुत जादा गड़मी लग रही थी फिर वो अपना एक पैर उठा कर ऐसे pretend करता है कि वो सो गया है ताकि उसे अपने family से कुछ attention मिल सके still इसके बावजूद भी कोई उसे notice नहीं करता उसके जो छोटे भाई बहन थे वो सो रहे थे उसके जो father थे वो अपना feather यानि कि अपने पंग को वो clean कर रहे थे अपने beak से अपने चोच से वो अपने feather को clean कर रहे थे और उसकी जो mother थी वो दूसरे प्लेटू पर खड़े होकर अपना fish जो है वो खा रही थी तब ही वो उसको notice करती है तो जो young seagal था उसे पहले से बहुत जादा ही भूख लगी थी और जब उसने अपनी मा को वैसे fish खाते हुए देखा तो उसकी भूख जो है वो बहुत जादा ही बढ़ जाती है और वो एकदम पागल सा हो जाता है भूख के मारे वो अपने मदर के act को देखता है कि वो जिस तरह से fish को tear कर रही थी फिर वो अपने beak से अपने चोच से उस पर scrap कर रही थी उसे मार रही थी तो वो act देखकर वो एकदम भूख के मारे पागल सा हो जाता है तो क्योंकि वो भूखा था तो वो भूख के मारे अपनी मदर को देखकर चिलाता है उसकी मदर भी चिलाती है गुसे से लेकिन वो रोना बंद नहीं करता वो चिलाता ही रहता है तब ही उसकी जो आवाज है रोने की वो joyful में बदल जाती है यानि कि एकदम खुशी के मारे चिलाने लगता है जब वो देखता है कि उसकी जो मदर है वो उसकी तरफ ही उरकर आ रही है विद पीस ओफ फिश यानि कि वो मचली का टुकरा लेकर उसकी तरफ उरकर आ रही थी तो वो ये देखकर खुशी के मारे चिलाने लगता है वो खुशी के मारे बहुत जादा ही excited ब्वह बेंटेड हो जाता है जब वो देखता है उसकी मधर के पास आ रही है और वो अपनी मदर की तरफ लीन करता है यानी कि जुगता तब ही अचानक वो देखता है कि उसकी मदर जो है वो उससे जादा दूर नहीं लेकिन रुख गई है वो एकदम सी स्टॉप हो गई है ऐसा लग रहा है कि वो एकदम स्टैचू हो गई है वो हिल नहीं पा रही है तो एकसाइटमेंट में और भूख के मारे वो कुछ भी बिना सोचे वो एकदम डाइव करता है फिश की तरफ उसे लेने के लिए और वो ये भी नहीं सोचता कि वो डर रहा था उड़ने से तो ये जो डर का खयाल है वो एकदम से उसके दिमाग से निकल जाता है और खुशी के मारे और भूख के मारे वो बिना कुछ सोचे डाइव करता फिश की तरफ यानि कि उड़ने की कोशिश करता है तो वो इतना excited हो गया था कि वो फिश को लेने के लिए dive करता है और जैसे ही वो dive करता है तो कुछ moment के लिए वो एकदम शौक हो जाता है और उसके अंदर जो डर है वो आ जाता है वो कुछ भी नहीं करता बस गिरता चला जा तो कुछ पलों के लिए वो एकदम से शौक हो जाता है उसके अंदर डर आ जाता है और वो एकदम से स्टील हो जाता है लेकिन ये सब कुछ जो है वो कुछ ही पलों के लिए चलता है और फिर वो क्या करता है कि वो धीरे धीरे अपना फैदर जो है वो खोल लेता है और जैस करता है कि कैसे उसके जो विंग्स थे वो हवा को एकदम चीरते हुए उर रहे थे अब उसे बिलकुल भी डर नहीं लग रहा था और वो थोड़ा सा नर्वस था कि तभी उसकी मदर जो है वो उसके पास आ जाती है और उसे कमपनी देती है फिर उसकी जो पूरी फैमली है वो वो एक खुशी के मारे उसके पास आ जाती है और वो सेलिब्रेट करने लगती है कि उसने अपने डर पर काबू पा लिया एक बार जब वो अपने फियर पर अपने डर पर काबू पा लेता है तो वो सब कुछ भूल जाता है वो ये भी भूल जाता है कि वो कभी डरता भी थ उड़ने से तो वो क्या करता है कि वो सी के ऊपर एकदम स्ट्रेट फ्लाइ करता है और फिर वो देखता है वो ग्रीनरी वो माउंटेंस जो उसके नीचे थे और फिर वो स्क्रीम करता है चिलाता है खुशी के मारे और वो बहुत जादा ही इंजॉय कर रहा था अपने विक्ट रहे थे excitement में खुशी में अपने high pitch voice में फिर जो यांग सीगल है वो सी के पास जाता है जहां पर कभी वो जाने से डरता था और panic हुआ करता था तो वो सी के पास जाता है लेकिन फिर से वो पीछे हट जाता है क्योंकि वो बहुत जादा ही ठक चुका था और वो कमजोर हो गया लगता है स्विम करने लगता है फ्लोट करने लगता है जिसको लेकर वो पहले डरता था लेकिन अब वो फ्लोट कर रहा था फिर उसकी जो फैमिली है वो सेलिब्रेट कर रही थी excitement में और वो उसे food offer करते हैं उसे dogfish देते हैं खाने के लिए finally वो अपने सारे fear को overcome करके उसने अपनी पहली उरान जो है वो भर ली थी two stories about flying तो ये इसका part two है जो की है black aeroplane तो friends इस chapter के जो writer है उनका नाम है Frederick Forsyth तो friends चलिए इस chapter का explanation शुरू करते हैं तो वो रात का समय था पूरा आसमान जो है वो एकदम clear था साफ था जो stars है वो twinkle कर रहे थे जो तारे है वो चमक रहे जो pilot है उसे बहुत जादा ही peace महसूस हो रहा था शांती महसूस हो रहा था वो country के उपर उर रहा था और पूरी country जो है वो सोई हुई थी और वो अपने plane को France से England की तरफ उरा कर लेकर जा रहा था करीबन सारे एक बज रहा था in the morning यानि की 1.30 in the morning हो रहा था time और वो dream कर रह था अपने holidays के बारे में कि जल्द ही वो अपने family के पास पहुंच जाएगा और अपनी चुटिया उनके साथ बिताएगा जब airplane जो है वो फ्रांस में था तो pilot जो है वो सोचता है कि वो Paris control को inform कर दे कि वो कहा है और कुछ instruction ले ले उनसे उसी time जो Paris city से light आ रही थी वो उन्हे देख पा रहा था तो तो वो inform करता है control agency को कि वो उसे reply करे further instruction दे direction को ले कर तो control room Paris जो है वो उसे instruct करता है कि उसे 12 degree towards the west मुड जाना चाहिए तो instructions मिलने के बाद वो उसे follow करता है और वो अपना last fuel tank जो है उसे use करने लगता है तो all this time वो अपने family के बारे में dream कर रहा था फिर वो सोचने लगता है कि जल्द ही वो अपने family के पास अपने destination point पर पहुँच जाएगा और वो उनके साथ एक अच्छा सा breakfast करेगा और वो ब जो plane है उसने Paris को cross कर लिया था और वो जब Paris को cross करता है तो वो अपने सामने बादल देखता है clouds देखता है तो clouds का होना आसमान में ये बहुत जादा ही unsafe होता है और वहाँ पर chance था storm आने का क्योंकि वो storm clouds थे वो बहुत जादा ही बरे थे dark color के थे इसलिए pilot जो है वो उन clouds को black mountains कहकर compare करता है वो जानता था कि वो उन clouds से pass नहीं कर सकता यानि कि वो clouds के अंदर से नहीं जा सकता और उनके उपर से जाना impossible था क्योंकि उसके पास बहुत ही कम fuel बचा था क्योंकि वो अपना last fuel tank जो है वो उसे use कर रहा था तो उस time पर जो right decision होता वो ये होता कि वो वापस Paris lot जाए और वो safely पहुँच जाएगा लेकिन pilot के अंदर था कि वो अपने family से meet करना चाहता था वो अपने family को मिलना चाहता था वो किसी भी हालत में अपने family से मिलना चाहता था वो उनके साथ वो English breakfast करना चाहता था जिसके लिए वो सुबह से सोचा जा रहा था जिसको लेकर वह सुबह से सपने देख रहा था तो वो decide करता है कि वो ये risk उठाएगा और वो वापस लोट कर नहीं जाएगा तो वो क्या करता है कि वो plane को सीधे storm में लेकर जाता है storm के अंदर में यानि कि उन storm clouds के अंदर से वो plane को लेकर जाता है तो जैसे ही वो अंदर जाता है वो देखता है कि चारो और जो है वो अंधेरा था because of the storm and nothing was visible outside the plane और कुछ भी plane के बाहर दिखाई नहीं दे रहा था और वो control room से अपना जो connection है उसे भी खोने लगता है तो वो control room से उसका जो connection है वो भी exhaust हो जाता है खतम हो जाता है जो compass थे और बाकी जो सारे instruments थे वो भी काम करना बंद हो गये थे because of the bad weather bad weather की वजह से सारे instruments in fact compass भी काम करना बंद कर देता है और वो एकदम helpless हो गया था वो Paris control agency से बात करने की कोशिश कर रहा था जो उसे पहले help कर रहे थे लेकिन वो उनसे connect नहीं कर पा रहा था weather की वजह से तो इन सब के बीच जब सब कुछ काम करना बंद कर देता है सब कुछ जो है वो fail हो जाता है तभी एक आशा की कीरण उसके सामने आती है तभी वो एक दूसरा aeroplane देखता है तो जैसे ही वो दूसरा aeroplane देखता है वो थोड़ा relief फिल करता है उसके अंदर थोड़ी शी शान्ती आती है और वो देखता है कि जो दूसरा pilot है वो उसकी तरफ आ रहा था ताकि वो उसे help कर सके उस strong cloud से निकलने में वो अपने आप में ही सोच रहा था कि जो दूसरा pilot है वो कितना दयालू है कितना kind है क्योंकि वो जानता था कि वो खो गया है और अब जो दूसरा pilot है वो उसे help करने की कोशिश कर रहा था तो जो दूसरा pilot है वो उसके plane के एकदम सामने जाता है ताकि उसके लिए easy हो जाए तो उसे थोड़ी घबराहट हो रही थी वो थोड़ा पैनिक हो रहा था क्यूंकि उसके पास बहुत ही कम फुल बचा था तभी वो देखता है कि वो धीरे धीरे स्ट्रॉम क्लाउट से बाहर आ रहा था और उसे रनवे दिखाई देता है तो वो सेफली प्लेइन को लैंड करत और फिर लैंड करने के बाद वो पीछे बुड़ता है दूसरे पाइलट को देखने के लिए ताकि वो उसे ठैंक्यू कर सके उसे ठैंक्स कह सके तभी वो रियलाइज करता है कि जो दूसरा पाइलट है जिसने उसकी हेलप की थी वो कहीं गायब हो गया है तो जो author है उसे पता नहीं था कि वो कौन सी जगह थी जहां वो land किया लेकिन उसे डर नहीं लग रहा था क्योंकि उसने plane को अच्छे से land करवा दिया तो वो क्या करता है कि वो डकोटा से उतरने के बाद सीधे control tower जाता है और वो वहाँ पर जाकर एक woman से पूछता है कि वो अभी कहा है और वो उस दूसरे airplane और उस pilot के बारे में उस woman से पूछता है तो जैसे ही वो दूसरे airplane और उस pilot के बारे में पूछता है तो पहले तो वो woman जो है वो हसने लगती है और फिर वो कहती है कि दूसरा airplane मैंने इस storm में आपके plane के अलावा और कोई भी plane उरता हुआ आज रात नहीं देखा radar पर तो इस पर जो author है वो सोचता है कि आखिर किसने उसकी help की बिना compass बिना radio और कम fuel में उसे safely land करने में आखिर वो बिना lights वाले airplane में बैठा pilot कौन था तो इसी question के साथ आपकी जो story है आपका जो chapter है वो खतम हो जाता है